रोजाना ताजा खबरे पॉने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले तेज हवाई ले कराई मानसून की बारेश जम कर बर से बादल देखें वीडियो जबल पूर बादलों ने डेरा डाला सुबह की पहली के रणों के साथ सूरज खेलता रहा आंक में चौली और लोग उमज से परिशान होते रहे फिर धीरे धीरे ठंडी हवाओं ने राहत का संदेश दिया देखते ही देखते दोपहर तीन बजे तक बादलों ने पूरे शहर को अपने आगोश में ले लिया तीन बज कर तीस मिनट बजे तेज हवाओं के साथ गर्जे बादल और कहा हैपी मानसून जी हा सूमवार का दिन कुछ ऐसा ही रहा है बादलों ने जम कर पानी बरसाया शहर तरबतर हो गया है पहले तेज बारिश फिर फुहारों से लोगों को गर्मी से राहत दिलाई सुबह का तापमान जहां 36 डिगरी के आसपास रहा वहीं शाम चार बजे 28 डिगरी पर पहुँच गया हवाओं की रफ्तार 20 किमी प्रती घंटा से चल रही है मौसम विभा की माने तो शाम तक जोरदार बारिश हो सकती है वहीं तापमान में गिरावट बनी रहेगी रात को भी बारिश होने के आसार है मानसून को सक्रिय होने में एक से दो दिन लग सकते है इस बारिश को प्री मानसून की बारिश कहा जा सकता है पूर्वा नुमान है कि एक दो दिन में मानसून सक्रिय हो जाएगा इसके बाद 15 से 20 जून के बीच तेज बारिश हो सकती है अभी दक्षिन पश्चमी हवा के माध्यम से मुंबई में हो रही मानसूनी बारिश की नमी आ रही है इससे रिम जिम बारिश हो रही है रिम जिम बारिश वबादल चाने के कारण तेज धूप से राहत है तापमान में गिरावट हुई है हलां की उमस हला कान कर रही है रवेवार की रात साथ मिनी बारिश दर्ज की गई अधिक्तम तापमान सामाने से 6 डिगरी कम 35.5 डिगरी सेलसियस दर्ज किया गया जबकि निवन्तम तापमान सामाने से 3 डिगरी कम 24.4 डिगरी सेलसियस रहा सुबह की आधरिता 78 और शाम की आधरिता 56 प्रतिशत रही प्रिमानसून सीजन में 1 जून से अब तक 36 मिलीमीटर बारिश दर्ज की जा चुकी है मौसम विभा के अनुसार बंगाल की खाड़ी से निकले बादल 36 गड़ में ही है हवा की गती बढ़ने से वे आगें बढ़ेंगे अरब सागर से आने वाला मानसून अभी विदर्भ में है इस बार उम्मीद जदाई जा रही है कि प्रदेश में जम कर बारिश होगी कहीं कहीं बार जैसे हालात भी निर्मित हो सकते हैं इसके लिए प्रशासनिक स्तर पर भी तैयारियां शुरू हो गई है